छोड़िए आप।
स्पीच को एक्सपंज अरे राहुल जी बोल रहे हैं भाई, आप राहुल जी बोल रहे हैं।
बोल बोल
अरे बोल रहे हैं।
ये
इधर भी भाई।
मोदी जी की दुनिया में सच्चाई एक्सपंज हो सकती है, मगर रियलिटी में सच्चाई एक्सपंज नहीं हो सकती है। जो मैंने कहा था, जो मैंने कहना था, मैंने कह दिया, वो सच्चाई है। और एक्सपंज करें, जितना करना है करें, सच्चाई सच्चाई होती है। धन्यवाद।
अब राहुल गांधी ये कह रहे हैं कि नरेंद्र मोदी की दुनिया में बयान एक्सपंज किए जा सकते हैं, लेकिन सच्चाई छिपती नहीं। क्या संविधान के अनुरूप चलने वाली संसद को वो नरेंद्र मोदी की दुनिया कहते हैं, जहां राहुल गांधी को उनके पार्टी के 90 सांसदों को जिताकर जनता ने अंदर भेजा, क्या वो संसद केवल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की दुनिया है? ये सवाल राहुल गांधी से जरूर पूछा जाना चाहिए। एक बार फिर आपको बताते हैं राहुल गांधी ने आज क्या कहा।
देखिए देखिए,
अरे हाथ मत पकड़िए, हाथ मत, हाथ छोड़िए आप।
अरे राहुल जी बोल रहे हैं भाई, आप राहुल जी बोल रहे हैं।
बोल बोल
अरे बोल रहे हैं।
ये
इधर भी भाई।
मोदी जी की दुनिया में सच्चाई एक्सपंज हो सकती है, मगर रियलिटी में सच्चाई एक्सपंज नहीं हो सकती है। जो मैंने कहा था, जो मैंने कहना था, मैंने कह दिया, वो सच्चाई है। और एक्सपंज करें, जितना करना है करें, सच्चाई सच्चाई होती है। धन्यवाद। देखिए देखिए,
अरे हाथ मत पकड़िए, हाथ मत, हाथ छोड़िए आप।
अरे राहुल जी बोल रहे हैं भाई, आप राहुल जी बोल रहे हैं।
बोल बोल
अरे बोल रहे हैं।
ये
इधर भी भाई।
मोदी जी की दुनिया में सच्चाई एक्सपंज हो सकती है, मगर रियलिटी में सच्चाई एक्सपंज नहीं हो सकती है। जो मैंने कहा था, जो मैंने कहना था, मैंने कह दिया, वो सच्चाई है। और एक्सपंज करें, जितना करना है करें, सच्चाई सच्चाई होती है। धन्यवाद। देखिए देखिए,
राहुल गांधी ने कल संसद में कहा था कि जो लोग खुद को हिंदू कहते हैं वो हिंसा की बात करते हैं, वो असत्य कहते हैं, यानी कि उन्होंने पूरे हिंदू समाज को हिंसक कह दिया था। भले ही बाद में जब नरेंद्र मोदी के द्वारा काउंटर किया गया, प्रधानमंत्री के द्वारा ये कहा गया कि आप पूरे हिंदू समाज को हिंसक कह रहे हैं, ये गंभीर विषय है, तब उन्होंने अपने बयान को रेक्टिफाई करते हुए कहा कि नरेंद्र मोदी पूरे हिंदू समाज नहीं हो सकते, बीजेपी पूरा हिंदू समाज नहीं हो सकती या आरएसएस पूरा हिंदू समाज नहीं हो सकता। यही बात राहुल गांधी अपने पहले वक्तव्य में कह सकते थे, लेकिन उस वक्त राहुल गांधी ने क्या कहा, जो कि गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा भी कहा गया। गृह मंत्री अमित शाह उठे थे कल भी सदन में और उन्होंने आपत्ति जताते हुए कहा कि राहुल गांधी ने अपने स्पीच में कहा है कि जो खुद को हिंदू होने की बात करते हैं वो हिंसा की बात करते हैं। राहुल गांधी ने हालांकि ये कहा कि सच्चाई दबाई जा रही है, बयान को काट छाट करके दिखाया जा रहा है और सच्चाई दबाने की कोशिश हो रही है। कल लोकसभा में राहुल गांधी अपने भाषण में ऐसी कई सारी गलतियां कर गए जिस पर बहुत बवाल मचा।